देखेंगे कि टोपोलोजी क्या होता है, टोपोलोजी एक ऐसी चीज है, जो दो डिवाइसे को कनेक्ट करने के लिए जो बीच में हम एक लिंक बनाते हैं by using various type of method and that is called as topology, पहले हम देखेंगे कि मेश, आपको मैं गाइस बता दूँ कि 5 ताइप की टोपोलोजी होती हैं, जि इस तरह से हम देख रहे हैं, यह हमारे डिवाइस से यह कनेक्ट हुआ है, यह इस से कनेक्ट हुआ है, यह इस से कनेक्ट हुआ है, यह इस से कनेक्ट हुआ है, इस तरह से हमारे सारे डिवाइस एक दूसरे से कनेक्ट हुए रहते हैं, तो इसके वज़े से क्या होता है, कि ह हमारा जो device है अगर इसमें कभी किसी एक device में कोई प्रॉब्लम है तो उससे जो connected devices है उनके साथ जो link बनी है सिफ वही link पर प्रॉब्लम हैगी बाकी links easily अपना काम करते रहेंगी तो यह इसका एक advantage है दूसरी हमारी जो topology है जो है star topology इसमें क्या होता है कि हमारा जो devices हैं common central hub से connect होते हैं central controller जिसे हम कहते हैं हब उससे dedicated P2P line से हमारे सारे devices connect होते हैं इसका यह फायदा होता है इसका advantage topology का यह है कि अगर हमारा कोई एक device खराब होता है तो बाकी के as it is work करते हैं बट इसका disadvantage यह है कि अगर hub में problem है तो पूरा का पूरा device बंद हो सकता है friends अब हमारा next topology है tree topology जिसके अंदर एक tree के form में हमारे device एक दूसरे से connect होते हैं जैसे की जो हमारा सबसे top पे होता है that is hub और hub से हमारे यह devices connect है suppose यह one and two यह दो device hub से connect है और फिर यह one से यह दो device connect है one and two और यह two से one and two इस तरह से मतब यह sub devices जो होते हैं इसे हम कह सकते हैं यह हमारे primary devices है और यह हमारे secondary devices है अगर हमारे पर एक इसमें यह चीज होती है tree में कि आपके hub से directly सारे devices connect नहीं होते हैं यहाँ पर हमारे hub से सिर्फ primary device connect है और primary से secondary indirectly वो hub से connect है बट directly हम देखें तो सिर्फ primary devices हमारे hub से connect हो हमारे next topology है bus topology जिसके अंदर हमारे जो devices होते हैं वो एक bus के form में या फिर कह दो एक single line में connect होते हैं like this with a cable अगर हम देखा जाए तो ये हमारी cable है इधर also a cable इस तरह से हमारे इसमें ये 1, 2, 3, 4 हमारे devices connect होते हैं in a single row इसका ये हमारा disadvantage होता है कि अगर इस cable में कोई problem आ जाए या फिर हमारे किसी एक device में problem आ जाए तो वो आगे का सारा process सारा system बंद हो जाता है friends हमारी next topology है ring topology जिसके अंदर हमारे जो devices हैं वो in the form of ring एक दूसरे से जुड़े होते हैं by dedicated line इसका भी हम कुछ देखा जाए अगर तो disadvantage है कि अगर एक system में कभी कोई problem आ जाए तो हमारा whole system बंद हो सकता है इस तरह से ring topology काम करती है inner ring दोस्तों ring topology में जो हमारे devices हैं वो इस तरह काम करते हैं जैसे हमारा कोई token है एक work है तो नून अज़ टोकन वो कंसिडर इस तोकन तो वो टोकन जब पहला first device काम कर लें जो पर दन इट पास्टों तन टो वाला ज़ी ज़ी दिवाई से मारा वो उसके लिए काम करते हैं तन इट पास्टों टो टो थी इन दिस वे दिस रिंग वाक्स